गुड मारिंग स्टूडेंट आज हम इंग्लिस बुक भरेंगे ठीक हैं इंग्लिस बुक पैद नमबर कितना है देखो बच्छे पैद नमबर 8 कितना है पैद नमबर 8 है ना तो आज हम क्या भरेंगे डीफर क्या है डग डीफर डग और डीफर डालफीन टीफर क्या है, डॉल फीन, टीफर डॉल भी होता है, टीफर डॉक भी होता है, ठीक है तो आज हम क्या भरेंगे, small letter D भरेंगे, कैसे D भरेंगे देखो बच्चे सीधे डंडा घीचेंगे, ऐसे करके खुमाएंगे, D, लाल बाली लाइं से blue बाली लाइं तक, ठीक है small letter D ये लाल बाली लाइन से टंडा ब्लू बाली लाइन से इसमें है नहीं तो इसमें हम D बनाएंगे कि बनाएंगे? D बनाएंगे इथे दूसरा लाइन देखो बच्चे D बनाएंगे क्या? ऐसे D small letter D बनाएंगे पैज नमबर कितना है बच्चे? पैज नमबर 8 D बनाएंगे पैज नमबर 8 इसमें है नहीं तो हम क्या बनाएंगे? D बनाएंगे ठीक है? D क्या है? थार्ड लाइन ऐसे? D अच्छा राटिं बनाएंगे सुन्दा राटिं बनाएंगे D Jew क्या हैр smaller डीन गर्ड़ वाली लाइन से ब्लू वाली लाइन तक हर एब वाली से ब्लू वाली तक है फिर फोर लाइन एसे भरेंगे ठीके एसे फोर लाइन भरेंगे ठीके एसे फोर लाइन एसे भरेंगे एसे ठीके रेड बाली लाइन से ब्लू बाली लाइन एसे हम क्या भरेंगे d small letter d भरेंगे ठीके बच्चो देखो आराम आराम से हाज चला ना सुन्दा राइटिंग बना की लिखी ना मैं very good दूंगी star दूंगी ठीके बडबाए बच्चे देखो फिर a से हम d बनाएंगे क्या बनाएंगे small letter d डी फर क्या होता है बच्चे दी फर dog डी फर dolphin डी फर dog dog मींज क्या है बच्चे बतक डॉल मींज क्या है बच्चे डॉल मींज गुडिया डी फर dog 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 मींज कुट्ता डी फर dolphin डी फर डल्फीन डल्फीन एक मचली डल्फीन वह समुंद्र में रहता है एक फिस का नाम है डल्फीन ठीके है पानी में रहता है यह समुंद्र में रहता है ज्यादा पानी में रहता है यह डल्फीन डी फर dog डी फर डल्फीन यह complete हो गया डी ठीक पिज़ नम्बर 8, है ना? पिज़ नम्बर 8 पूरा कम्पलेट हुग सुन्दर राइटिंग बना कि ऐसे पूरा कम्पलेट करके मेरे पास भेजना यह पेज भी और दूसरे पिज़ दखो Бचs-पैज़ नम्बर कितना है? 9 है, पैज नम्र 9 है ना बचे दखो? 8 के बाद 9 है ये भी भरना ठीक है यहां तक आप लोग काम करना है यहां तक भरना ठीक है दो पैज D बना के मेरे पास लेके आना मैं चेप करूँगी ठीक है बच्चे यह क्या है बच्चे यह लिखा है identify the picture and circle the correct letter तो इसमें क्या है correct letter D और C correct letter क्या है C है है ना circle मतलो गोला C यह क्या है ant है A for ant A में गोला यह क्या है बच्चो B for ball यह है B small letter है ना यह क्या है बच्चो C for cup C है small letter है ना circle लगाना उसके बाद नीचे light यह क्या है D for अभी मैंने बताया था D for dock documents बताक D में circle यह क्या है Aero plane A for Aero plane A में circle यह क्या है बच्चे A for XX मींस कुलाड़ी A में लगाना circle यह क्या है बच्चे देखो caterpillar क्या है caterpillar नहीं हम caterpillar नहीं लिखेंगे लिखेंगे butterfly butterfly B फर क्या लिखेंगे butterfly तितिली butterfly यह बटर फ्लाइड यह बटर फ्लाइड यह बटर फ्लाइड ही हिंदी क्या है तितिली B में लगाएंगे ठीक है आप लोग ऐसे circle लगाना दो दो लेटर है जो सही answer है C फर car C में circle A फर ant A में circle B फर ball B में circle C फर cup C में circle उस तरह D फर duck D में circle A फर aeroplane A में circle A फर X A में circle B फर butterfly B में circle इस तरह इसमें circle लगाना उसके बार D भरना ठीक है यहां तक पुरा भरना पुरा पेच यहां तक भरना ठीक है आज समझ में बच्चे दो पेच दी भरकी मेरे पास ले आना मैं चक करना अवर कुछ doubt है तक comment box में पूछना मैं बता दूगी ओके बच्चे थेंक्यू बच्चे